अधी रात में दिन निकलता है ऐसे देश की जहां डेड़ लाग से ज्यादा जीले हैं जहां क्राइम है ही नहीं वो देश जहां ज्यादा से ज्यादा बच्चे पैदा करने पर सरकार साड़े आठ लाख रुपए से ज्यादा इनाम में देती है और यहां के लोग दुनिया के टॉप फाइब देशों में सबसे ज्यादा खुश हैं ये एक बेहत खुबसूरत देश है आज हम आपको इसके बारे में ऐसे ही अजीबो गरीब facts बताएंगे तो चलिए आपको बता देते हैं आज हम बात करने वाले हैं Finland देश के बारे में दोस्तों हम कहेंगे कि इस देश के बारे में जानते समय इस देश के तुलना भारत से जरूर कीजिएगा और सोचिएगा कि हम इनके जैसा क्यों नहीं बन सकते हैं और अगर बन सकते हैं तो हमें क्या क्या सुधार करने चाहिए आईए शुरू करते हैं दोस्तों आपने इस देश के बारे में सुना तो काफी होगा पर क्या आपने इसे दुन्या के मैप पे देखा है अगर नहीं देखा तो देख लीजी कि फिनलेंड इस दुन्या में कहां पर है इस देश के पश्चिम में स्वीडन, पुर्ब में रूस और उत्तर में नौर्विस थे थे जबकि फिनलेंड खारी के पार दक्षिन में इस्टोनिया देश थे थे फिनलेंड की राजधानी हिलसंकी है ये योरोप का आठवा बड़ा देश है कई सदियों तक फिनलेंड राजशाही के तले रहा लेकिन 19-फी सदी में रूस ने उस पर कबजा कर लिया पर 1900 के शुरुआती बरसों में ही फिनलेंड के लोगों ने रूस से ग्रिह योदिक के बाद 1917 में स्वतंतरता हांसिल कर ली मधियुक से पहले आने 1809 तक ये स्वीडन देश का ही एक भाग था और इसी कारण यहां स्वीडिश संस्कृति की पूरी चाप है यहां के दो आधिकारिक भाशाओं में एक स्वीडिश है और दूसरी फिनिश दूसरे विश्यद से पहले ये एक क्रिशि प्रधान देश था लेकिन पचास के दशक में यहां अमूल चूल बदलाव हुआ बड़े इंडुस्ट्रीज लगी और बड़े बाजार का आगाज हुआ जसके बाद ये दुनिया की सबसे बड़े एकॉनमीज में से एक बन गई आईमेफ उसे दुनिया का बेस्ट देश मानता है फिनलेंड की भारत से दूरी 6,114 किलोमेटर है जो लगभग 3,799 मिल के बराबर है आप देख सकते हैं कि अगर आप फ्लाइट से आ जाना चाहते हैं तो इसका रास्ता कैसा होगा अगर आप भारत के नई दिल्ली अरपोर्ट से फिनलेंड के लिए फ्लाइट लेते हैं तो सबसे कम किराया लगभग 25,000 रुपए है आपकी जानकारी के लिए बता दें कि यहां के करनसी यूरो है और 1 यूरो 85.70 भारती रुपए के बराबर होता है यहां का मौसम बहुत ही सुहाबना और मनमुहक होता है फिनलेंड में कुल 1,87,888 जीले हैं जसके कारण इसे जीलों का देश और अंग्रेजी में दे लैंड ओफ थाउजन लेक्स भी कहते हैं लेकिन क्या आप जानते हैं कि फिनलेंड में गर्मियों के समय राद 12 बजे के बाद ही कुछ अंधेरा होता है इसके पहले 10 बजे के आसपास तो ऐसा लग रहा होता है कि जैसे अभी अभी शाम होई है जबकि ठंड के वक्त दिन में अधिकांश अंधेरा ही रहता है दोपहर में कुछ समय के लिए ही सुरी के दर्शन हो पाते हैं आपको जानकर हरानी होगी कि फिनलेंड में सूरज 18 घंटे के लिए निकलता है और यहां कुछ ऐसी जगहें भी हैं जहां 51 दिनों तक रात होती है जियां 51 दिनों तक ऐसा इसलिए होता है क्योंकि यह देश प्रित्वी के उत्तरी ध्रूब से थोड़ा नीचे की और स्थत है और आप जानते हैं कि प्रित्वी के ध्रूबों पर 6 महीने दिन और 6 महीने रात होती है इसी करण फिनलेंड को the land of midnight sun कहा जाता है वर्ष 2018 के जनगनना के अनुसार यहां के अबादी लगभग 55,22,000 है भारत में इतनी अबादी तो एक छोटे से डिस्ट्रिक्ट की होती है इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि यह देश कितना बड़ा है इस देश के ज्यादा तर लोग दक्षनी शेत्र यानि अस्टोनिया देश की तरफ रहते हैं शेत्रफल के हिसाब से यह यूरोप का आठवा सबसे बड़ा और घनत्व के आधार पे यूरोपीय संग में सबसे कम आबादी वाला देश है यहाँ एक वर किलोमेटर में लगभग 18 लोग ही रहते हैं जो यूरोपीयन यूनियन में सबसे कम है आपको बताएं भारत में प्रती वर किलोमेटर में लगभग 382 लोग रहते हैं इस देश में रहने वाले ज्यादा तर लोगों की मात्री भाशा फिनेश है वहीं देश के 5.5 प्रतिशत आबादी की मात्री भाशा स्वीडेश है क्या आप जानते हैं कि फिनलेंड के शिक्षा विवस्था दुनिया में सबसे अच्छी है आपको पता है कि भारत में या फिर दुनिया के अधिकतर देशों में बच्चों को 5 साल की उम्रों में स्कूल भेज दिया जाता है जिबकि फिनलेंड में बच्चे 7 साल में जाकर स्कूल में दाखिल होते हैं ये देश अपने नागरिकों के शिक्षा पर बहुत ज्यादा खर्च करता है और शायद सही शिक्षा मिलने के कारण ही यहां की जनता बहुत जागरोग है इस देश में पढ़े लिखे लोग ही पार्लियमेंट में चुने जाते हैं इसलिए आप समझ सकते हैं कि किसी भी देश में सही शिक्षा कितनी जरूरी है विश्म की श्रेश्ट शिक्षा व्यवस्था होने के बावजूद फिनलिन में बेरोजगारों की संख्या अत्य देख है इसलिए सरकार द्वारा यहां बेरोजगारों को प्रति दिन 30.46 योरो दिये जाते हैं यानि 212 योरो हर सब्ता हो और हर महीने लगभग 912 योरो अगर भारतिये रुपियों में बैद की जाए तो 912 योरो 83,214 रुपे के बराबर होते हैं ये पैसे उन्हें इसलिए दिये जाते हैं ताकि वो अपना जीवने अपन कर सकें इस देश में PhD पुर्ण कर लेने वाले विद्यार्थियों को टूपी और थलवार दी जाती है फिनलेंड के लोग काफी इमानदार होते हैं रीडर डाइजिस द्वारा फिनलेंड में लोगों की इमानदारी का टेस्ट करने के लिए विभिन सर्वजनिक स्थानों पर 12 पैसों से भरे बैग रखे गए जिसमें से 11 बैग लोगों द्वारा पुलस स्टेशन में जमा करवा दिये गए इसे देखने के लिए आप कांच से बने इगलू यानि गलास इगलू में राद गुजार सकते हैं देखिए एक इतनी शांदार रोश्नी है यह दुनिया का सबसे स्थिर और सुरक्षित देश है संगठित क्राइम यानि ऐसा क्राइम जो बड़े स्तर पे होता है वो यहां नो के बराबर है यहां के पुलिस भारत जैसी नहीं बलकि बहुत भरोसे मंद और सक्षम है यहां के पुलिस और इंटरनेट सुरक्षा को दुनिया में दूसरे नंबर पर माना जाता है यहां के पुलिस कानूनों का पालन सकती से करवाती है हलनकी यहां की जीडीपी कम है लेकिन फिर भी फिनलेंड की अर्थ व्यवस्था बहुत मजबूत है इस कारण यहां के बैंक दुनिया के सबसे दमदार माने जाते हैं यह दुनिया का अकेला देश होगा जहां कोई बेघर नहीं है इस देश ने यह जानने के लिए कि उसके नागरी खुश है या नहीं अर्थ व्यवस्था के मानकों में हैपी इंडिक्स यानि खुशी का मानक रखा है केवल मानक ही नहीं यह देश उसमें भी सबसे उपर है क्योंकि वर्ष 2015 के बाद यहां कई देशों के शरनार्थी पहुँझे वो सबी यहां खुश है 55 लाग के इस देश में शरनार्थियों की संख्या 3 लाग के आसपास है शरनार्थियों को भी बहुत कम दरों पर किराय का मकान उपलब्ध कराया जाता है फिनलेंड रिसोर्च और लोगों को कुशल यानि आत्मनिर्भर बनाने की ट्रेनिंग पर भारी खर्च करता है और इसी कारें फिनलेंड वेशो का सबसे ज्यादा योगे प्रतिभाओं को तयार करने वाला देश बन चुका है यही बज़ाया ही कि इसकी समरद्धी भी शिकर पहुंचकर इसे तीसरे स्थान पर लियाई है फिनलेंड की जनसंख्या मातर 55 लाग है यहाँ जनसंख्या दिन बदिन घटी जा रहे है इसलिए प्रजन अंदर बढ़ाने के प्रयास के तहर बच्चा पैदा करने पर सरकार द्वारा 10,000 यूरो यहाँ के लोग अपने जीवन से संतुष्ट हैं उन्हें अपने रहने की जगहों से कोई शिकायत नहीं है हलंकि यहाँ रहने की जगहें काफी स्पेस वाली और आरामदायक है कंजूमर कॉन्फिडेंस यूरोप में सबसे मजबूत है लिंक बराबरी में भी ये विश्व के टॉप 5 देशों में है यानि यहाँ लड़के और लड़कियों के जन पे कोई भीदभाव नहीं किया जाता है यही नहीं फिनलेंड सबसे ज्यादा महिला सांसदों के मामले में दुनिया का तीसरा शिर्ष देश है फिनलेंड यू तो कई मामलों में खास है लेकिन दिल्चस्प है कि वहाँ ट्राफिक चालान लोगों की तनखवा के हिसाब से काटे जाते हैं हलाएंकि इस कानून ने पुलिस वालों को खूप तंग किया क्योंकि लोग अपनी कमाई हमेशा कम बताया करते थे ताकि चालान कम भरना पड़े यूके स्वीडन तिथा फिनलेंड के पैसपोर्ट और देशों के मकाबले ज्यादा ताकतवर हैं क्योंकि इन पैसपोर्ट से आप बिना वीजा के दुनिया के अधिक्टिव देशों में घूमने का आफसर पाते हैं किसी और देश के पैसपोर्ट की तुलना में फैक्ट नंबर फिफ्टीन होटिल जैसे जेल फिनलैंड के जेल दुनिया के सबसे अच्छे जेलों में गिने जाते हैं यहां के कई जेल भारत के होटलों से भी ज्यादा अच्छे हैं क्या आप जानते हैं कि डॉनल डॉक कॉमिक्स फिनलैंड में बैन कर दी गई थी और वो भी सिर्फ उसके पैंट ना पहनने के वज़ा से और शायद ही आपको पताओ के मोबाईल बनाने वाली नोकिया कमपनी और अंग्री बर्द्स गेम बनाने वाली रोव्यो कमपनी फिनलैंड की है फिनलैंड वालों ने ही दुनिया को पहला इंटरनेट ब्राउजर दिया है यहां बीवियों को उठाने के एक विश्वस तर्य प्रतियोगिता होती है जिसके विजेता को उसकी बीवी के वज़न के बराबर बेर दी जाते है अपको जैनकर आश्यर होगा कि अपना मुबाईल फोन फिकना फिनलैंड का आधिकारी खिल है अब फिनलैंड में बिल्लियों के नाखों नहीं काट सकते अप मैप में देख सकते हैं कि स्वीडन और फिनलैंड दोनों का बॉर्डर एक दूसरे से लगा हुआ है इस बॉर्डर पर एक गॉल्फ क्लब है जिसके आधे होल्स एक देश में हैं और आधे दूसरे देश में फिनलैंड की सड़के बहुत अच्छे स्थिति में हैं और अधिकतर खाली रहती हैं यहां ट्राफिक जैम बहुत कम होता है फिनलैंड में हर 10 प्लास्टिक बॉटल्स में से 9 रिसाइकल कर ली जाती हैं जिबकि सारी की सारी शीशे की बॉटल्स रिसाइकल कर ली जाती हैं फिनलैंड की भूमी हर साल लगभग 7 वर किलोमेटर बढ़ जाती है क्योंकि यहाँ पर ग्लीशेनों से निकलने बाली नदियां अपने साथ मिट्टी बहा कर लाती है और इसके किनारों पर विछा देती है फैक्ट नंबर 20 दुन्या की सबसे लंबी सुरंग फैक्ट नंबर 20 दुन्या की सबसे लंबी और विश्व की दूसरी सबसे लंबी टनल है इसकी लंबाई 120 किलोमेटर है फैक्ट नंबर 22 नाशनल स्लीपी हेड़े बनाया जाता है जिसमें घर में सबसे देर तक सोने वाले सदस्ये को घर के बाकी सदस्ये पानी में डाल कर जगाते हैं फैनलेंड वासी कॉफी को सबसे ज्यादा पसंद करते हैं वो एक दिन में तीन से चार कप कॉफी पी जाते हैं जो उनकी लाइफ पे सकारात्मकसर डालता है क्या आप जानते हैं कि 25 दिसमबर को मनाय जाने वाले क्रिसमस पर बच्चों के लिए गिफ्ट लाने वाले सैंटा क्लॉज या सेंट निकलस का घर यहीं पर है चलिए अब आपको इस देश के बारे में कुछ और मज़ेदार फैक्ट्स बताते हैं जैसे यदि आप फिनलेंड से उत्तर कोरिया पैदल जाना चाहते हैं तो आपको सिर्फ एक देश पायर करना पड़ेगा और वो है रूस फिनलेंड में गाडियों के लाइट 24 घंटे तक और रखने पड़ती है फिनलेंड में टोल टाक्स नहीं देना होता फिनलेंड उन देशों में शुमार है जिन्नोंने 1908 से लेकर अब तक हर उलिंपिक में मिडल जीता है फिनलेंड को उलिंपिक में अब तक 18 गोल मिडल प्राप्त हुए हैं और योगलब्धी इसे उलिंपिक कितिहास के सबसे सफल देशों में से एक बनाते है Finland में gambling सरकार द्वारा नियंत्रित की जाते है इससे होने वाली आये गरीबों में बार दी जाते है Finland में सरकार द्वारा 17 साल से कम उम्र के बच्चों को मुफ्त शिक्षा और आर्थिक सहायता प्रदान की जाते है मज़गी बात यहे कि Finland में TV टैक्स अनिवारे है इसके अलाबा वहाँ candy tax भी देना पड़ता है क्या आप जानते हैं कि विश्व में सबसे कम रष्टा चार वाले देशों में फिनलेंड तीसरे स्थान पर है फिनलेंड में बिल्लियों के नाखून काटना वर्जित है ऐसा करने पर कानूनी कारवाई की जा सकते है फिनलेंड के लोग साबजनिक स्थानों पर ज्यादा बात नहीं करते वे अजनबियों के साथ बाचीत में शामिल नहीं होते बलकि शांत रहना पसंद करते हैं तो दोस्तों ये थी जानकारी फिनलेंड के बारे में आपको जानकारी कैसी रगी हमें कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताएं